आज चिन्नास्वामी में रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच अहम मुकाबला खेला जा रहा है, जहां पर Virat Kohli ने अहम पारी खेली। Virat Kohli ने 47 रन बनाए, लेकिन जैसे ही Virat Kohli आउट होकर जाते हैं तो चिन्नास्वामी स्टेडियम में सन्नाटा पसर जाता है, क्योंकि Virat Kohli कहीं ना कहीं ऐसा माना जा रहा था कि Virat Kohli इस मुकाबले में सबसे अहम खिलाड़ी होंगे। और Virat Kohli के आउट होने के बाद Anushka Sharma का जो रिएक्शन था वो भी काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। Anushka Sharma काफ़ी ज़्यादा परेशान नजर आई स्टैंड में, और कहीं ना कहीं उसकी एक सबसे बड़ी वजह यह भी है कि Virat Kohli ने इस IPL में अब तक 700 से ज़्यादा रन लगाए हैं और स्ट्राइक रेट अगर देखा जाए तो 150 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट से Virat Kohli इस बार IPL में खेले हैं। इस मुकाबले में भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला। Virat Kohli ने काफ़ी अच्छी शुरुआत की। हमें याद है कि तीसरे ओवर में तुषार देशपांडे के ओवर में दो लगातार छक्के जड़े, उसके बाद फिर काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करते हुए नजर आए। हर गेंदबाज के खिलाफ Virat Kohli ने अच्छे से रन बनाए और 47 रन तक Virat Kohli पहुंचे थे, लेकिन डैरिल मिचेल का वो करिश्माई कैच कह लीजिए या फिर शानदार कैच कह लीजिए कि बाउंड्री रोप के बाहर पैर रख के फिर उसके बाद उस बॉल को अंदर लाना और उसके बाद शानदार उस कैच को लपकना, और उसकी बदौलत Virat Kohli ने क्रीज छोड़ी है। Virat Kohli को आउट करने का यही एकमात्र तरीका हो सकता था कि एक करिश्माई कैच या फिर करिश्माई गेंद से ही Virat Kohli जैसे खिलाड़ी को आउट किया जा सकता है। और जिसके बाद चिन्नास्वामी स्टेडियम काफ़ी ज़्यादा सन्नाटा दिखा उसमें, और Anushka Sharma का भी जो रिएक्शन था काफ़ी ज़्यादा परेशान करने वाला था और Anushka Sharma ने काफ़ी ज़्यादा परेशानी जाहिर की। अब देखना होगा RCB की टीम किस तरीके से आगे खेल दिखाती है। स्पोर्ट्स से जुड़ी तमाम खबरों के लिए वनइंडिया हिंदी के साथ बने रहें।